अब आते हैं कि क्या अदालतों में बहस हिंदी या स्थानीय भाषा में होनी चाहिए। कई जगह पर होती है। 21 जनवरी 2013 के दिन टाइम्स ऑफ इंडिया में स्मृति सिंह की एक खबर छपी है कि एक आरोपी चंद्रकांत झा ने फैसले की कॉपी हिंदी में मांगी तो अदालत में परेशानी खड़ी हो गई। हत्या के आरोपी झा के फैसले की सुनवाई इस चक्कर में दो दो बार टल गई क्योंकि अदालत में कोई अनुवादक नहीं था, ट्रांसलेटर नहीं था जो अंग्रेजी से हिंदी में फैसले का अनुवाद कर सके। अदालत में ट्रांसलेटर की व्यवस्था तो होती नहीं है। तब अतिरिक्त सेशन जज ने जिला जज को इसके लिए लिखा। पता चला कि जिला अदालत में भी ट्रांसलेटर यानी अनुवादक नहीं है। जिला जज ने जिला जज ने लिखा कि बार बार दिल्ली सरकार से अनुरोध करने पर भी कुछ नहीं किया गया है। बाद में किसी तरह अनुवादक का इंतजाम किया गया और फैसला किया। आप सभी की इस पर क्या राय है? भारतीय भाषाएं और हिंदी अपने लिए जनहित याचिका के जरिए कब तक लड़ती रहेंगी? क्या तिवारी जी की मांग सही है कि Supreme Court में फैसला हिंदी में लिखा जाए, बहस भी हिंदी में हो? तो हम Prime Time में बात करेंगे। हमारे साथ संजय पारिक साहब अब आ गए हैं, माइक लगा रहे हैं क्योंकि दिल्ली शहर में बहुत जाम है, दिल्ली के जिस हिस्से में हम रहते हैं। और Shiv Sagar Tiwari जी भी हमारे साथ हैं जिन्होंने ये जनहित याचिका दायर की है। केटीएस तुलसी साहब हैं, Supreme Court के एडवोकेट हैं। संजय हेगड़े भी अगर जाम के झाम से मुक्त हो गए तो आ जाएंगे। तो आप चारों की खूबी यह है कि आप चारों Supreme Court के एडवोकेट हैं, मैं जज नहीं हूं। हम्म। तो तिवारी जी, आप क्यों चाहते हैं कि अच्छी बसी, देखिए अंग्रेजी बोल बोल के वहां के वकील कितने बड़े बड़े राजनेता हो गए, उनको आप हिंदी क्यों बुलवाना चाहते हैं?
मैं इसलिए बुलवाना चाहता हूं कि राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त ने कहा है, जिसको न निज गौरव तथा निज देश का अभिमान है, वह नर नहीं नरपशु निरा है और मृतक समान है।
हम्म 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 हाँ, जी जी, हम्म
जो भरा नहीं हो भावों से, बहती जिसमें रसधार न हो, वो हृदय नहीं वो पत्थर है जिसमें स्वदेश का प्यार न हो।
हम्म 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 आइए सर, आइए, बैठिए होती। हाँ हम्म हम्म
आप जब पैदा होते हैं तो पह...
हम्म नहीं, भाषा के अभी महत्व पे नहीं जाते हैं, अभी कोर्ट में क्या हो रहा है उस पर आते हैं।
भाषा की मैं सुनिए, कोर्ट की बात बता रहा हूं, नहीं ललित निबंध नहीं बता रहा हूं।
हाँ, नहीं तो ललित निबंध में हम फंस जाते हैं फिर। हाँ ठीक है, हाँ क्यों कहा आपने?
आप क्यों मैंने कहा, जब आप पैदा होते हैं तो माँ अपने भाषा में ही आपको खाना पीना और सुनाना, अरे बेटे खा लो, ऐसा करती है।
जी हम्म हम्म
जब हमारा संविधान
अब बहुत सारी बच्चे ऐसे भी पैदा होते हैं जो उनकी माएँ अंग्रेजी की भाषा में have lunch, go here and there बोलती हैं।
अंग्रेज, वो मैं उसकी भी मजबूरी आपको बताऊंगा, मैं बताऊंगा।
हाँ, और पिता भी। हाँ हम्म
जब लॉर्ड मैकाले यहाँ आया, हम गुलाम थे, उनने कहा कि यहाँ एक भी भिखारी नहीं है, एक भी बेईमान नहीं है, और यहाँ की संस्कृत और सभ्यता इतनी अच्छी है कि हम भारत को कभी कब्जे में नहीं रख सकेंगे।
हम्म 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 हम्म
परंतु इसका उपाय है, जब तक इनकी हम रीढ़ नहीं तोड़ देते, रीढ़ इसलिए टूट जाएगी कि इनकी सभ्यता को खत्म कर दें, और सभ्यता खत्म करने के लिए हमको भा पहले आप मुझे बात कर लेने दी, जिसके लिए बुलाए हैं तब बात बात करें।
हाँ। और रीढ़ कैसे टूट गई? हम्म। हम्म। लेकिन उसके अंग्रेजी के प्रसार के बाद भी तो सर हम लोग आज़ाद हो गए ना। जी। चूंकि आप कोर्ट से रिलेटेड जल्दी आ जाएं उस पर, तो मैं चाहता हूं।
नहीं कुछ नहीं, नहीं कोर्ट से रिलेटेड में ही आ रहा हूं।
हाँ। हम्म।
तो उन्होंने कहा कि भाषा बदल दीजिए, बदल दिए, और भाषा बदलने के साथ उन्होंने कहा जो दो शब्द भी अंग्रेजी जानता था उसको नौकरी देना शुरू कर दिया।
हम्म। भाषा बदल दे, हाँ। हम्म, ठीक है।
तो सब भाषा।
हम्म, ये सब हुआ।
अब जब हम अब आपके न्यायालय की बात में करने पर आता हूं, संविधान के अनुच्छेद 343 में लिखा है कि थ्री, हाँ हम Hindi में बोल रहे हैं, आप तीन सौ अंग्रेजी में बोल रहे हैं।
हम्म। हम्म। थ्री फोर्टी थ्री, तीन सौ तैतालीस, जी। हाँ हाँ हाँ।
तो 343 में लिखा है कि कार्य की भाषा जो पूरे राज्य की, राष्ट्र की भाषा होगी, Hindi होगी कार्य प्रणाली की।
हम्म।
पंद्रह साल तक चलेगा, पंद्रह साल तक गवर्नर माने राज्यपाल या राष्ट्रपति उसमें अनुमति नहीं देंगे कि इसको अंग्रेज कर दिया है।
हम्म। ठीक है।
348 में लिखते हैं कि सर्वोच्च न्यायालय और हाई कोर्ट उच्च न्यायालय की भाषा अंग्रेजी होगी पूरी।
हम्म। हम्म।
क्यों? उसमें भी लिखा कि पंद्रह साल के बाद राष्ट्रपति महोदय की अनुमति से इसको बदलने के लिए और संशोधन के लिए प्रक्रिया चालू की जाए।
ठीक है, चलिए,
आज चार पंद्रह साल बीत चुके और अब तक इसका प्रक्रिया ही नहीं की गई।
नहीं हटाएगी, ठीक है। हम्म, उससे नुकसान क्या होता है अगर कोई देख रहा है Supreme Court का वो वाला पक्ष भी आपको लाना चाहते हैं।
अब नुकसान ये हो रहा है जो आप बता रहे, अभी आपने शुरू में कहा था कि वाजपेयी जी ने छत्तीसगढ़ में जाके देखा कि जब भाषा का ज्ञान होता नहीं है और एक कष्ट का व्यापी कष्ट से व्याप होकर सर्वोच्च न्यायालय में आके अपना प्रकरण दायर करता है और जिस भाषा में वो प्रकरण दायर किया जाता है उसको समझ नहीं पाता है।
हाँ हाँ। हम्म। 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 हम्म।
बहुत से तो मैंने ऐसे वकीलों को देखा है कि वो तथ्य को भी नहीं लिख पाते हैं, वो फीस दे के चला जाता है और उसका निर्णय क्या होता है।
हम्म। आप एक उपभोक्ता के पक्ष से भी बोल रहे हैं कि उसको पता नहीं हो रहा कि आप किस तरह से केस फाइल कर रहे हैं, है ना, और किस तरह का फैसला आ रहा है, ये आप कहें।
अब मैं बता तो रहा हूं ना, और इसलिए उसका कारण यह है कि अंग्रेजी में होता है, तेलुगु का आदमी आता है वो नहीं समझ पाता है, तमिल का आदमी नहीं आता है, Hindi वाला नहीं आता, बंगाली नहीं आता है जो पढ़ा लिखा नहीं है तो।
हम्म।
पर अपनी भाषा जब होती है तो समझते हैं। तो जब हमारे संविधान में लिखा हुआ है कि पंद्रह साल के बाद ये होना चाहिए, तो इसलिए मेरा निवेदन है कि यहाँ के संपर्क।
हम्म। ठीक है, ये नहीं हुआ है, ठीक है। और भी बहस के क्रम में अगर आप कुछ और उदाहरण ऐसे दे सके तो और अच्छा रहेगा।
हाँ
संजय हेगड़े सर, हाँ ठीक है, नहीं अभी और मौके मिलेंगे।
देखिए, मैं आपके बहस क्रम में बता रहा हूं, उदाहरण बता रहा हूं।
संजय हेगड़े साहब, इन्होंने पर्याप्त कारण बताया कि Hindi में बहस होनी चाहिए, क्योंकि Hindi से इनका मतलब सिर्फ Hindi नहीं है, वो दूसरी भारतीय भाषाओं की भी बात कर रहे हैं।
हाँ ठीक, उस पर आऊंगा।
हम्म।
तो दूसरी दूसरे इतनी सारे भाषाएं हैं, तो क्या कन्नड़ का आदमी सिर्फ कन्नड़ में अपना पिटीशन दायर करेगा Supreme Court में?
हम्म। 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 हाँ करेगा।
तो ये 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 फिर 20 भाषा Supreme Court में, बीसों भाषा में, और, और, और कोई ऐसा जज नहीं होगा जो 20 के 20 भाषाएं बोल पाए या या पढ़ पाए।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
आप अगर मुझे भी हिंदी में लिखने को कहे याचिका या कुछ भी मैं तो कर ही नहीं पाऊंगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
और और एक बात है, हम हम अंग्रेजी को भारतीय भाषा क्यों नहीं मानते?
हम्म। हम्म। ठीक है।
अंग्रेज जे जितने लोग अंग्रेजी भारत में बोलते हैं वो दुनिया के दूसरे कोई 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 भी देश में नहीं बोलते हैं।
हम्म। उस वाले हिस्से पे बाद में आऊंगा, मैंने तिवारी जी को भी रोका है इसमें, मतलब एक न्याय न्यायिक प्रक्रिया में।
और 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 और, और, और तीसरी बात मेरी ये है कि न्यायिक प्रक्रिया में प्रेसिडेंट का बहुत महत्व है।
हाँ। हम्म। हम्म।
सौ साल पहले क्या हुआ था, पचास साल पहले क्या हुआ था, कोई तो ये जो जजमेंट्स जो जो सब है, जो लीगल लिटरेचर है सौ साल से, वो सब अंग्रेजी में है।
हम्म। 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 तो वो हिंदी में हो जाएगी, मतलब मैंने राष्ट्र को सिर्फ चाहना है, दस बीस हजार लोग आके ट्रांसलेट कर देंगे सारा ए I R.
है, है नहीं हि, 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 हिंदी में अनुवाद अनुवाद हिंदी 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 में हिंदी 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 में अनुवाद सिर्फ सिर्फ भारत में होगा।
हम्म। हम्म।
हाँ, हम हम तो House of Lords, Privy Council, US Supreme Court, Australian Supreme Court सभी सभी देखते हैं।
हम्म। ठीक है।
हमारे पास अब अंग्रेजी के माध्यम से एक दुनिया दुनिया देखने की एक चश्मे हैं, उसे उसे बंद क्यों करें?
हम्म। पर बताइए कि अगर हम, आप ये तो मानते हैं ना कि अपनी भाषा में विकास होता है, ज़्यादा विकास करता है कोई भी नेचुरल, अगर पढ़ाई हिंदी में वकालत की हो तो क्यों ना Supreme Court में ये व्यवस्था क्यों नहीं होना चाहिए? आप एक उपभोक्ता के हिसाब से पूछिए कि कोई, जैसे चंद्रकांत झा वाला एक केस आया था कि उसने कहा कि फैसला हमें हिंदी में दीजिए ताकि हमको पता चले कि आपने मुझे किन किन आधार पर फांसी की सजा दे रहे हैं, चाहे हत्या के आरोपी में आप मुझे सजा याफ्ता बना रहे हैं, तो पता चले। अब कोर्ट में ट्रांसलेटर नहीं, तो उसको कैसे पता चलेगा कि आपने एक वकील के तौर पे हमारे मामले में सही पैरवी की या नहीं की?
नहीं, ये ये, ये, ये इस मामले इस मामले के बारे में
अगर मैं बांग्ला भाषी हूं तब भी इस समस्या को ऐसे देखिए, अगर मैं कन्नड़ भाषी हूं तब भी इस समस्या को आप देखिए, हिंदी भूल जाइए थोड़ी।
हाँ तो, तो कन्नड़ भाषा को क्या फर्क पड़ेगा अगर हिंदी में फैसला हो या या अंग्रेजी में हो?
हाँ। हम्म। मुझे पता नहीं चलना चाहिए कि जज के रूप में आपने क्या लिखा, कैसे लिखा।
नहीं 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 पत, पत, प, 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 पता तो चलेगा ही, क्योंकि जो जजमेंट है वो वो तो पूरी प्रक्रिया के आखिरी स्टेज है, ठीक है, और उस जजमेंट के खिलाफ Supreme Court के बाद आप कहीं जा नहीं पाते, कोई और कोर्ट है नहीं।
हम्म। हाँ। हाँ। हम्म।
सुप्रीम Supreme कोर्ट के, के सुप्रीम कोर्ट के नहीं नहीं मैं
कि मैं एक उपभोक्ता हूं, आपके लिए मैं कंज्यूमर हूं, मैं आपके पास गया हूं कि संजय जी आप मेरा केस लड़िए, तो जो आप लिख दिया भारी मतलब मी लॉर्ड से लेके फलाना दिस एंड दैट, तो, तो सब लिख दिया आपने।
जी हाँ जी,
और हम लोग वकीलों को सुनते तो वैसे ही लगता है कि वो आज से नहीं, मोतीलाल नेहरू के ज़माने से ऐसा है और राजेंद्र प्रसाद के ज़माने से है।
कन्हैया लाल मिश्रा जी के ज़माने से वहाँ ऐसा है।
हाँ हाँ, जो भी है, मैंने एक आध दो नाम छूट गया तो सबका नाम ले लेते हैं, मतलब अब इतना भी बैलेंस करने की चिंता नहीं है मुझे। लेकिन फिर भी मैं ये जानना चाहता हूँ, क्या मुझे ये जानने का हक नहीं है क्या कि आपने कैसे,
आ, आपको किसी ने रोका है? आ, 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 अगर आप सिर्फ हिंदी भाषी हो, अगर आप सिर्फ हिंदी भाषी हो, आ, आ, अगर आप सिर्फ हिंदी भाषी हो, आपको ये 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 पूरी अनुमति है कि आप हिंदी हिंदी बोलने वाले वकील को ही रखें जो आपको समझा ले।
किन तथ्यों को, वो कैसे पता चलेगा? हाँ, आप उसी का, तिवारी जी के इस जनहित याचिका का एक बड़ा पक्ष वो है। हाँ बताइए फिर। हम्म। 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 हाँ ठीक है।
आप ये आज के ज़माने में गूगल ट्रांसलेट करके है कि नहीं, ट्रांसलेटर्स नहीं है
हाँ, तो इसके लिए, हाँ, नहीं, वो अब वो गूगल में डाला है, वो गांव वाला भी आता है सर इस जमाने में, अभी इतना भी गूगल नहीं हुआ है।
सर। गांव गांव सर आप भी जानते हो, हम भी जानते हैं कि गांव गांव में भी गूगल आ गया है।
मोदी सरकार ने अभी डिजिटल इंडिया वो बना रहे हैं, बन जाएगा। हाँ आ गया है, लेकिन ये मत कहिए कि गूगल ट्रांसलेटरेशन में डाल के वो भाषा।
हाँ नहीं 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 नहीं, मैं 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 कह रहा हूं कि
इनका एक पक्ष है कि फैसला हिंदी में लिखे और बहस भी हिंदी में हो, दोनों बात। अगर बहस होगी तभी तो हम जानेंगे ना कि हाँ
तो तो इनका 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 यही कहना है कि जो हिंदी नहीं बोलते हैं वो Supreme Court में ना आए।
हाँ
ये हिंदी हिंद, हिंदी की जो ये नहीं नहीं वही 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 हम समझेंगे, वही हम समझेंगे।
नहीं, ये नहीं कहा, नहीं हिंदी नहीं बोलते हैं, भारतीय भाषा,
और हम दक्षिण भारत के जो ना जो जो हिंदी ना बोलने वाले हैं, आप
ठीक है,
एक मिनट में
जो जो पूर्वी भारत के हैं, सारे सारे यही समझेंगे कि
राइट, हाँ ये भी एक एक जायज पक्ष है तिवारी जी, ये
ये,
कि कि,
भी एक जायज पक्ष है,
ये इस, इसका जब मैं जवाब दे रहा हूँ, हाँ।
कि, किसे कि, कि, कि सिर्फ
इसका जवाब मैं दे रहा हूँ।
ठीक है, दीजिए दीजिए,
तिवारी जी और उपाध्याय जी ही यहाँ बहस करेंगे।
जब जब देखिए देखिए जब संविधान जब संविधान बना, देखिए जब हमारा संविधान बना,
हाँ तिवारी जी और उपाध्याय जी, हाँ और शर्मा जी और पांडे जी, हाँ हाँ, हम्म, नहीं इनकी इस बात का जवाब दीजिए। हाँ ओके, हम्म
इसकी जवाब का इधर हिंदी वाला कर और दक्षिण भारत उत्तर भारत की जो बात कर रहे हैं, मैं उत्तर भारत दक्षिण भारत किसी भाषा का पक्ष नहीं कर रहा हूं।
हम्म हम्म हम्म
जब संविधान बना तब भी कन्नड़ बोला जाता था, तेलुगु बोली जाती थी, तमिल बोली जाती, सब कुछ है।
हम्म हम्म ठीक है,
संविधान के समय उन्होंने दो चीज़ों का लिया लिहाज, मात्र जो हमारी राष्ट्रभाषा में हो, राष्ट्र का कार्य होगा हिंदी में होगा, पंद्रह साल बाद मत पंद्रह साल चले गए, और फिलहाल पंद्रह साल तक के लिए चूंकि चला आ रहा था तो अंग्रेजी का निर्णय होगा पंद्रह।
हम्म, पर Supreme Court एक अखिल भारतीय संस्था है,
उसके बाद
मैं उसकी बात आ रहा हूं, आ रहा हूं उस पर,
जैसे वो यूपीएससी के बारे में कहा था ना, आईएएस यूएनओ में जाएगा तो उसको अंग्रेजी आनी चाहिए।
आप मैं आपको वही तो बता रहा हूं ना, सुनिए, ये जो अभी हेगड़े साहब ने कहा कि साहब मैं यूएस का पढ़ता हूं, इंग्लैंड का पढ़ता हूं, माई लॉर्ड बोलता हूं, क्या हमारे देश में
हाँ वही बताइए। हाँ हाँ हाँ, नहीं ये नहीं कहा उन्होंने, उन्होंने कहा कि एक ट्रेडिशन बन गया है।
नहीं ट्रेडिशन तो उसी को ट्रेडिशन को मैं बता रहा हूं।
हाँ हाँ, क्योंकि अब हाँ
ट्रेडिशन जो हमारे यहाँ है, हमारे यहाँ चंद्रगुप्त, चाणक्य, विक्रमादित्य, हरिश्चंद्र हुए, जिन्होंने अपने न्याय की बात के लिए, न्याय की बात के लिए अपने पत्नी को बेचा, न्याय की बात के लिए अपनी पत्नी को बेचा, अपने जो है ना खुद को बेचा, और न्याय के लिए उन्होंने कहा कि जब तक न्याय नहीं हुआ, तो न्याय के लिए हम कह रहे हैं पंद्रह साल का समय दीजिए, पंद्रह साल का समय दीजिए,
देखिए तिवारी जी ये बहुत गौरव की बात है, लेकिन इस तरह के इस तरह के उदाहरणों से ना बड़ा गड़बड़ हो जाता है। हाँ हम्म हम्म, अब मान लीजिए कोई कन्नड़ भाषी है, कोई बांग्ला है, दोनों के बीच में विवाद हो गया तो किस भाषा में वो प्रतिवेदन फाइल करे?
मैं मैं आपको वो बता दूं, उस पर आ रहा हूं मैं।
हाँ उस पे आइए। हाँ
आप पंद्रह साल का समय दीजिए, दस साल का पंद्रह समय दीजिए, और पूरे लोग हिंदी पढ़ें और हिंदी में जरिए।
आप वो आप ऐसे पढ़ाना चाहते हैं?
हाँ,
तो हिंदी ठोकना
नहीं,
मैं मैं तो कह रहा हूं
चाहते हैं।
ऐसे तो हम भी नहीं चाहते कि हिंदी को पढ़ाएं बाकी वो
हाँ
नहीं, तो आखिरी ये बताइए,
कानून बना के हम। मैं हिंदी में उपार्जन करता हूं, हिंदी मेरी भाषा
तो हिंदी ठोकना चाहते हैं ना।
देखिए हिंदी, अब मैं ये कह रहा हूं जो संविधान में लिखा उसका पालन क्यों न किया जाए, इसका
है, है ना, इसने मुझे रोजगार दिया है। हाँ हाँ,
ये ये पंद्रह साल के बाद,
बताइए जवाब क्या है।
तो अब
पंद्रह साल
संविधान में लिखा है
आप देखिए, आपने राम सेतु के मामले में हिंदी में बहस की थी,
के बाद संविधान में संशोधन तो आया था।
आ?
अब राम सेतु उनके लिए बहुत भावुक मुद्दा है आपकी सरकार के लिए, है ना, उनसे कहिए कि फिर कर नहीं, एक Supreme Court हाँ Supreme Court एक राष्ट्रीय संस्था है, वहाँ एक मणिपुर का व्यक्ति आ सकता है, वहाँ एक कन्नड़ आ सकता है, वहाँ एक बंगाली आ सकता है।
सरकार के के लिए नहीं, कांग्रेस ने भी नहीं तोड़वा पाया है। बिल्कुल आ सकता है, मना ही नहीं है।
किस किस भाषा में आप वहाँ पर थोपिएगा?
मैं कहता हूं कि अगर आपको कन्नड़ की बात है या उसकी बात है तो राष्ट्रभाषा किसी को भी जितनी भी हैं उनमें से आप Supreme Court का कर दीजिए, दस साल पंद्रह दीजिए,
हम्म ठीक है। हम्म आप कन्नड़ ही कर दीजिए, आप, आप ओके हैं उसमें, केवल अंग्रेजी से तकलीफ है।
हमको कोई तकलीफ नहीं है। हमको अंग्रेजी है, जिस भाषा से हम गुलाम हुए, जिस भाषा से हमको किरा गया हैं?
इतना काहे खिसिया गए अंग्रेजी से? मतलब हम उस भाषा से गुलाम हुए तो उसी भाषा से उन गुलामों को भगा दिया हमने सबको।
हम अब रवीश जी मैं ये
नहीं नहीं, आपने भगाया नहीं, आपने अपने आप को कत्ल करके अपना शीश कटा के भगाया है।
हाँ हम्म ठीक है। हाँ अब मैं तो बाकी और लोगों के पास चला जाऊं।
आप जो है ना हिंदी बोल के भगाए हैं।
नहीं नहीं ए, ए, एक ही
हाँ,
हाँ एक, हाँ आप कंट्रोल कीजिएगा।
बात कहना हूं, हाँ, हम तो अब अंग्रेजी के मालिक है, जो हम बोलते हैं वो अंग्रेजी है।
हाँ एक बात, हाँ हम्म वो अंग्रेजी है पूरे दुनिया में हिंदुस्तानी अंग्रेजी की।
हाँ, I can talk English, I can walk English.
हाँ
तो ये
मामला भावुक नहीं बनाना है। मैं नहीं चाहता मेरे कार्यक्रम का किसी भी प्रकार से राष्ट्रीय योगदान हो। <laughs> ये एक ऑफ रिकॉर्ड कार्यक्रम है, ये जब खत्म होता है तो ये तिरोहित हो जाता है।
मैं तो राष्ट्रीय योगदान के लिए ही पिटीशन फाइल किया है।
नहीं है। तुलसी साहब, मैं ये जानना चाहता हूँ, मैंने अपने एक वकील मित्र से बात की तो उन्होंने कहा कि, और वो एक हिंदी पृष्ठभूमि के छात्र जब थे हमारी तरह, लेकिन अब वो वकालत करते हैं पटना में, तो उन्होंने बताया कि वहाँ अंग्रेजी में काफ़ी बहस होती है और अब जब वो कई बार हिंदी के भी फैसले देखते हैं निचली अदालतों के, तो उन्हें सही समझने के लिए अंग्रेजी के फैसलों को या पुराने फैसलों को देखना पड़ता है, क्योंकि हिंदी में इस तरह की भाषा शब्दावलियां हैं जो प्राकृतिक नहीं है, स्वाभाविक नहीं लगती हैं न्यायिक संदर्भ में।
हमारी संस्कृत को, हाँ अच्छा,
एक सेकंड तुलसी साहब, ये भी हमारी संस्कृति का हिस्सा है कि हम दूसरे को मौका दें।
हाँ।
जी केटीएस तुलसी जी।
मैं Shiv Sagar Tiwari के साथ सौ फीसदी सहमत हूँ।
हम्म
और मैं समझता हूँ कि अदालत का काम उस भाषा में होना चाहिए जिस जिसमें कि जो लिटिगेंट है, जो जो प्रार्थी है, उसको समझ में आए कि क्या कहा जा रहा है, क्या सुना जा रहा है, जज साहब ने क्या बोला।
जी। हम्म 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 हम्म
अगर वो समझेगा ही नहीं तो ये न्याय कैसा है।
हम्म हम्म
और मैं समझता हूं कि क्रिमिनल केसेस में आपने जो उदाहरण दिया कि किसी ने मौत किसी को मौत की सजा हो गई, उसने जजमेंट की कॉपी मांगी और Supreme Court का जवाब है कि हम हिंदी में नहीं दे सकते हैं, तो this is a travesty of justice.
हम्म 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 हम्म
किसी की जान ले रहे हैं, उसको समझ तो आनी चाहिए कि हमारी न्यायिक प्रतिक्रिया ने किस तरह से उस बात का फैसला किया।
जी हम्म
अगर प्रार्थी या जो जो दोषी है, जो एक्यूज है, अगर उसको प्रतिक्रिया समझ ही नहीं आ रही तो मैं समझता हूं कि ये संवैधानिक नहीं है, ये आर्टिकल 21 के विरुद्ध है, ये फेयर ट्रायल हो ही नहीं सकता।
हम्म हम्म। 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 हम्म।
उसका अधिकार है।
हम्म।
Supreme Court ने खुद कहा है आर्टिकल 22 के बारे में कि जब प्रिवेंटिव डिटेंशन होती है तो उसको ग्राउंड्स ऑफ डिटेंशन उसकी भाषा में देने आवश्यक है।
हाँ। हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म।
अगर ग्राउंड्स ऑफ डिटेंशन, जो डिटेंशन छः महीने से या एक साल से ज़्यादा नहीं चलती है, उसके लिए आवश्यक हैं, तो ये कैसे कि किसी की हम जान ले रहे हैं, उसका आदेश दे दिया जुडिशली उसको उसको मारना है, मगर फिर भी हम कहेंगे कि आपको हम एक आपकी भाषा में जजमेंट की कॉपी नहीं दे सकते।
हम्म। किस आधार पर हिरासत में लिया गया? जी। हम्म। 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 राइट। हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म। जी।
मैं आपको उदाहरण देना चाहता हूं, भारत की पार्लियामेंट में सबकी 20 की 20 लैंग्वेजेस से में आते हैं लोग, और जिस भाषा में वो चाहें उस भाषा में बोल सकते हैं।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
वहां पे साइमल्टेनियस ट्रांसलेशन की
व्यवस्था।
अवेलेबिलिटी है, फैसिलिटी है।
हम्म।
आप ट्रांसलेशन ट्रांसलेशन जैसे ही कोई बोल रहा है, आपके पास हेडफोन्स हैं, आप सुन सकते हैं, आपकी लैंग्वेज में वो ट्रांसलेट होके साइमल्टेनियसली आपको सुनता है।
सुन सकते हैं। अच्छा उदाहरण दिया आपने। हाँ।
अगर हम पार्लियामेंट में 750 लोगों के लिए ये सुविधा प्रदान कर सकते हैं, तो हम सिर्फ 25 या 26 अदालतों, कोर्ट रूम्स जो Supreme Court के हैं, उसमें ये फैसिलिटी क्यों नहीं प्रदान कर सकते?
हम्म। हम्म। क्यों नहीं कर सॉलिड।
ये साइमल्टेनियस ट्रांसलेशन होनी चाहिए।
बारीक साहब जवाब दीजिए।
बहुत सारे जवाब हैं,
एक भारत बहुत
हाँ।
एक करके जवाब
समृद्ध है
हाँ दो
देता चला जाऊं।
अपनी कल्चर में, उसको हम क्यों कुचल रहे हैं?
ठीक है। ठीक है, जवाब दीजिए
उन
सबसे पहली बात तो यह
जो।
ये ये, ये क्या है कि भाई ट्रांसलेशन नहीं कर सकते?
है, भाषा की
हाँ,
आजकल तो बहुत सारी सॉफ्टवेयर्स अवेलेबल हैं, साइमल्टेनियस ट्रांसलेशन होती है।
और इससे तो भाषा की लड़ाई भी नहीं है, अगर वो कर लें तो अंग्रेजी भी चलती रहे, बाकी सब भाषाएं चलते रहे, सारे सब चलते रहे।
हमें हमें
मैंने अंग्रेजी का विरोध नहीं किया है, केवल
और मैं
नहीं।
हिंदी को कहा कि हिंदी हो।
पहली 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 बात तो यह है कि भाषा की संकीर्णता जो मुझे सारे डायलॉग में समझ में आ रही है वो बहुत ज़रूरी है।
हम्म। हम्म।
मुझे ऐसा लगता है कि ये यहाँ तक जा रही है बात कि अंग्रेजी को भी हिंदी में पढ़ाया जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
मतलब मुझे अंग्रेजी को, हाँ, कि अंग्रेजी को
बल्कि हमने अपने स्कूल के दिनों में ऐसे ही पढ़ा था, शेक्सपियर की सारी कहानियों को पहले हिंदी में पढ़ा, फिर अंग्रेजी में बात समझ में। वो मेरी बात है, मतलब वो मैंने कहा एक कहानी को उदाहरण नहीं बताना।
नहीं, लेकिन जी जी जी, तो हमें भाषा जो वो हिंदी हो, English हो, कन्नड़ा हो, मलयालम हो, उन सारी भाषाओं की महत्ता को समझना बहुत ज़रूरी है।
हाँ, कमजोर विद्यार्थी था इसलिए। हाँ। हम्म। हम्म। हाँ।
भाषा को जानना और उसको मिक्सअप करना, ये दोनों चीज़ें गलत हैं, वो नहीं होनी चाहिए।
हम्म। ठीक है। हाँ।
अब आती है बात कि Supreme Court के अंदर, देखिए कौन, हाँ, Supreme Court में जो अभी आपने प्रावधान बताया, उस प्रावधान के अंतर्गत उस समय कॉन्स्टिट्यूशन में सोचा गया कि पंद्रह साल तक इसको चलना चाहिए, उसके बाद में एक कमीशन अपॉइंट होगा, कमीशन अपॉइंट होने के बाद में प्रेसिडेंट उसको सैंक्शन देगा, फिर वो कानून पास होगा।
हाँ, और high court के अंदर। हाँ। हम्म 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 हम्म।
ये तो एक प्रक्रिया हो गई कॉन्स्टिट्यूशन में।
ठीक है, उसको छोड़ देता हूँ। हाँ।
लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि किसी विषय वस्तु को, मान लीजिए साइंस की कोई जानकारी लेनी है, केमिस्ट्री है, फिजिक्स है, उसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो अपने में समझाई जा सकती हैं उसी विषय में, क्योंकि वो विषय अपना आकार उस भाषा के अनुरूप लेता है।
हम्म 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 हम्म।
तो अगर
तो ऐसा तो नहीं है कि दुनिया की सारी जानकारियों की खोजबीन सिर्फ़ अंग्रेज़ी में हुई है, वो फ्रेंच में हुई है, वो जापानी में हुई है।
नहीं, वो नहीं है, वो नहीं है, लेकिन हमारे अभी जो डेवलपमेंट हो रहा है लॉ का, वो डेवलपमेंट लॉ का इस तरीके से है।
हाँ हम्म।
पहली तो बात English लॉ से हमने सारा लिया। अब मैं अगर अगर मैं ये अब इनसे पूछूँ कि स्टेटस को है या मैंडेमस है, सशरा राय है, इतने टेक्निकल शब्द हैं, और जो नीचे से भी आते हैं, मतलब जो नीचे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से आते हैं, वो कभी हिंदी में फैसले आते हैं या जो भी भाषा वहाँ की होती है लोकल भाषा, उसके अंदर वो फैसले आते हैं, लेकिन उसमें जो कोटेशंस होते हैं वो सारे English के अंदर होते हैं।
पानी दीजिएगा, संजय जी को खांसी आ गई। हाँ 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 हम्म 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 हम्म। मान लीजिए मैंडमस को, मैंडमस हो गया, क्या होती है हिंदी में, क्या होता है?
मैंडेमस है, सरसरा राय है, तो उसको क्या आप हिंदी में बोलेंगे?
हाँ?
ये
स्टेटस
क्या हिंदी में बोलेंगे
हुक्म है
को है,
तिवारी जी?
मैं आपको बता रहा हूँ,
मैंडमस
अल्ट्रा वायरस है।
मैं
अल्ट्रा वायरस को हिंदी में हमें भी बताइए, बड़ी दिक्कत हो जाती है कई बार।
अल्ट्रा वायरस विरोधाभास जिसमें होता है। हाँ देखिए, मैंडमस को बोलते हैं जो आदेशात्मक।
विरोधाभास होता है। और मैंडमस जो होता है वो आदेशात्मक।
हाँ अब आप जो कह रहे हैं ना,
आदेश।
नहीं, अभी मेरी पूरी बात नहीं हुई, पूरी बात नहीं
नहीं, पूरी बात नहीं। अच्छा सुन लीजिए, सुन लीजिए।
तो आपने पूछा तो इसलिए बता रहा हूँ,
नहीं, मैंने तो दो शब्दों का मतलब पूछा
जी।
तो मैंने बता दिया।
था। हाँ।
तो ये जो पूरा लॉ डेवलप हुआ है हमारे यहाँ, जिसको हम समझते हैं, अब जो भाषा मुझे लगता है कि जो तुलसी जी की, उसका भी मैं उसका भी बता रहा हूँ, हाँ
हम्म। पर पर के टी एस तुलसी की बात, उन्होंने कहा कि आप एक सिस्टम लगा के 10-20
एक चीज, एक एक
मैं उसका उसका भी
ट्रांसलेटर और
शब्द मेरा सुन लीजिए, इसके होते हैं
मैं उसका भी उसका भी
हाँ
जो है ये जो मैं बता रहा हूँ,
इनकी बात सुन
हाँ
जो बता रहे हैं कि अंग्रेजी में आज बड़े दुख की बात है, कोर्टों की बात बता रहा हूँ, Supreme Court की यहाँ की, कि Supreme Court के जज है जब तक अपना निर्णय लिखते समय कोई अंग्रेजों का और ब्रिटिश का और अमेरिका का उदाहरण नहीं देते हैं तब तक समझते हैं कि मैं जज ही नहीं हूँ, न्यायिक अधिकारी ही नहीं हूँ।
हाँ, शेक्सपियर का जब तक उदाहरण नहीं देते। हाँ हम्म।
अपने वो आप अगर सिर्फ काटजू साहब की छोड़िए, मैं तो कह रहा हूँ सारे न्यायाधीश को, जब वो जजमेंट लिखते हैं, निर्णय लिखते हैं, तो जब तक विदेशी निर्णय को नहीं लिखते सोचते हैं कि मैं जज ही नहीं हूँ।
नहीं, काटजू साहब भी काफी शेरो शायरी लगाते हैं।
अरे आप तथ्य को लिखिए, तथ्य के अनुसार उसका निर्णय दीजिए, वो जरूरी नहीं है कि विदेशी के निर्णय।
इस इस मामले में सही है, कई बार मुझे भी नहीं समझ में आता है, लेकिन
मैं फिर
देखिए,
को, कोई बात नहीं।
और एक एक ऐसे जजमेंट लिखते हैं, सौ सौ पेज के जजमेंट जो होते हैं, और तो वही तो बता रहा हूं ना, तो एक दूसरे
हाँ, और कोई वेनिस वाला कौन सा व्यापारी था, उसका बड़ा उदाहरण आता है, जो भी है।
ये भाषा भाषा का जो उपयोग होता
को काटता हुआ चला जाता है, ये काहे
लेकिन
है, अब मैं
का निर्णय है?
हाँ, एक सेकंड तिवारी जी, हो गया।
भाषा का जो उपयोग होता है जब किसी विषय वस्तु के बारे में होने लगता है तो उसको समझना उसके अंदर बहुत आसान होता है।
हाँ हाँ,
और जैसा मैंने आपको बताया है कि जो English कानून था उससे हम लोग उसी प्रक्रिया से चलते आ रहे हैं। और अभी भी कोई, मैं आपको एक मिनट, एक सेकंड, एक सेकंड मैं बताता हूँ, एक मिनट, कि उसके अंदर जो हम उदाहरण देते हैं, जैसे अमेरिकन Supreme Court का कोई है, ऑस्ट्रेलियन Supreme Court का है, या कोई इंग्लिश कोर्ट का जजमेंट है, हाउस ऑफ लॉर्ड्स वगैरह का है जो उसमें कोर्ट किए जाते हैं, उससे क्या होता है वो एक एनरिचमेंट होता है, क्योंकि जुडिशियल प्रोसेस के अंदर एक संदर्भ बनता है और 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 उस संदर्भ के अंदर फिर हम वो उसको फैसला दिया जाता है।
हम भटक रहे हैं। Supreme Court में आपको तकनीकी रूप से, ठीक है प्लीज। हाँ हम्म हम्म। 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 हाँ उसका एक संदर्भ बनता है बड़ा। हाँ हमें ये नहीं भूलना चाहिए ये हाँ सही बात। हम्म।
अब ये कोई बोले कि अगर किसी को जस्टिस करना है तो जस्टिस करने का मतलब ये हुआ कि हिंदी या अंग्रेजी में तो उसका कोई नहीं है, जो आदमी हिंदी अच्छी जानता है वो भी जस्टिस कर सकता है, लेकिन जो पूरा हम लोगों ने अभी बनाया हुआ है संस्थान उसके अंदर अंग्रेजी का।
हाँ। हाँ। एक इनकी एक इनकी एक मांग का मांग का बहुत छोटा सा हिस्सा है कि जो भी फैसला आपने लिखा उसकी कॉपी हिंदी में दे दीजिए।
हम्म मैं आपको भी बताने जा रहा हूँ।
हाँ क्या दिक्कत है इसमें?
दूसरी बात, ए, एक बात तो यह है कि अगर कोई भी इंग्लिश के अंदर फैसला दिया गया है और उसका हिंदी में ट्रांसलेशन करना, अगर इसकी सुविधा उपलब्ध हो जाए तो मुझे कोई वो उसमें आपत्ति नहीं है, ऐसा हो भी जाना चाहिए।
हम्म। हम्म।
लेकिन केवल हिंदी में नहीं, फिर जितनी भी भाषाएं सभी भाषाओं में होगा।
सभी भाषाओं में होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि साढ़े सात सौ सांसदों के लिए जब हम कर सकते हैं तो
तय
जी, जिस
पच्चीस
नहीं
भाषा
मुझे कोई
तो करें।
में
आपत्ति नहीं है,
कोर्ट रूम में क्यों नहीं कर सकते?
को समझ आता है।
दूसरी बात, दूसरी
कोई आपत्ति नहीं।
हाँ।
बात ये नहीं, इनकी आपत्ति दूसरी है।
हाँ।
दूसरा ये है कि आज भी पिटिशनर इन पर्सन कोई आता है और जो हिंदी में आर्ग्यू करना चाहता है तो वो उस बेंच के सामने लगाया जाता है।
हाँ। हाँ।
अगर वो बेंच ऐसी है जो सुन नहीं सकती, हिंदी में समझ पाती, तो उस बेंच के सामने लगाया जाता है जो हिंदी समझती है, और वो व्यक्ति को पूरा समझा जाता है और उसको हिंदी में ही बातचीत उसके साथ की जाती है।
हाँ। ठीक है। ठीक है।